फ्रेंड्स राइट इन्फॉर्मेशन के साथ तो रियल वीडियो लेके आया हूँ। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे EPIC Number delete कर सकते हो। तो आप सोचेंगे कि हम लोग इतना मतलब कष्ट करके EPIC Number लाते हैं, यानी voter ID card को आ, मंगाते हैं, फिर इसको डिलीट क्यों करेंगे। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में बताना चाहूँगा कि बहुत सारे ऐसे लोग होता है जो डबल ट्रिपल फॉर्म अप्लाई कर देते हैं और उनके नाम पे एक ही नाम पे तीन चार EPIC Number हो जाता है, तो उन लोगों को डिलीट करना होता है। और ऐसा बहुत सारा लोग होता है जो एक जगह से और एक जगह पर शिफ्ट हो जाता है और वो EPIC Number ट्रांसफ़र नहीं करना चाहते हैं। प्रीवियस जो EPIC Number रहता है प्रीवियस एड्रेस का, वो EPIC Number delete कर देते हैं और न्यू एड्रेस का जो जगह है उसमें जाके न्यू अप्लाई कर देता है EPIC Number के लिए। तो इसी कारण से EPIC Number को डिलीट किया जाता है। तो आज इस वीडियो में फुल्ली डिस्कस करेंगे और आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स चलिए आज का जो वीडियो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स प्रोसेस को करने के लिए आपको जाना होगा वोटर सर्विस का जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन में। तो मैंने क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड है तो इधर आप पुट करके लॉगिन कर सकते हो। अगर आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं है तो ऊपर आप देख सकते हो क्रिएट एन अकाउंट, तो इसमें क्लिक करके आपका डिटेल्स वगैरह देके आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। और अगर आपने अकाउंट क्रिएट कर लिया लेकिन पासवर्ड याद नहीं है तो आप फॉरवर्ड पासवर्ड में जाके आपका जो न्यू पासवर्ड आप बना सकते हो। तो फ्रेंड्स मेरे पास यूज़र आईडी पासवर्ड है तो मैं इधर फटाफट से टाइप कर दे रहा हूँ। टाइप करके मैं आपको लॉगिन करके प्रोसेस दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं सब कुछ इधर पुट कर दिया। पुट करने के बाद फिर मैं लॉगिन पर क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा, आप देख सकते हो। तो इसमें बहुत सारा ऑप्शन है, voter ID card रिलेटेड बहुत सारा काम आप इधर कर सकते हो। कुछ भी करेक्शन हो या voter ID card रिलेटेड समझो जो भी काम हो इसकी वेबसाइट से आप कर सकते हो। तो हम लोग क्या करेंगे, voter ID card को डिलीट करेंगे यानी EPIC Number को डिलीट करेंगे। तो इधर एक ऑप्शन है, आप देख सकते हो Deletion Of Voter ID, तो इस ऑप्शन पे ही हम लोग जाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं इस ऑप्शन पर आ, क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा, आप देख सकते हो इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। और आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा let start, तो let start पर आपको क्लिक कर देना है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा और आपको पूछा जाएगा कि आपके पास EPIC Number है या नहीं है। अगर है तो येस कीजिए, अगर नहीं है तो नो कीजिए। ऑब्वियसली हम लोग के पास है क्योंकि हम लोग EPIC Number को ही डिलीट करने वाले हैं, तो हम लोग येस कर देंगे। तो येस करने के बाद आपका जो EPIC Number है, जो EPIC Number आप डिलीट करना चाहते हो उस EPIC Number को इधर आपको टाइप कर देना है। तो टाइप करने के बाद फिर फेच डिटेल्स पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद थोड़ा प्रोसेसिंग होगा और आपका डिटेल्स इधर है या नहीं इस टाइप से मैसेज आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है, जो प्रोसीड का ऑप्शन है इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा और इसमें आपका डिटेल्स वगैरह रहेगा। तो आपको क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से आएगा। फिर आपका जो मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर इधर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई कर लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए मैं मोबाइल नंबर एंटर कर दिया। फिर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से आपका मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को इधर पुट कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए मेरा मोबाइल पे ओटीपी आ चुका है, तो मैं फटाफट से इधर पुट कर रहा हूँ। तो पुट करने के बाद फिर आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप से आएगा। फिर आपको इधर किस लिए आप एप्लीकेशन कर रहे हो तो आपको एक रीज़न इधर देना होगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपका फॉर्म का जो टाइप है वो आप अच्छी तरह से जानते हो, तो उस हिसाब से आपको इधर सिलेक्ट करना होगा। तो फ्रेंड्स मैं जो EPIC Number को डिलीट कर रहा हूँ उनका एक ही नाम पर तीन EPIC Number है, क्योंकि उन्होंने तीन बार एप्लीकेशन किया था और तीन एप्लीकेशन ही एक्सेप्ट हो गया था, इसीलिए उनका एक ही नाम पर तीन EPIC Number था। तो उनको ऑब्वियसली दो EPIC Number delete करना होगा। तो मेरे को डिलीट करने के लिए बोला दो EPIC Number. तो फ्रेंड्स देखिए मैं मिडिल वाला सिलेक्ट कर रहा हूँ। सिलेक्ट करने के बाद फिर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से आएगा। इधर आप देख सकते हो जो डिटेल्स है EPIC Number का सब कुछ डिटेल्स इधर शो हो जाएगा। तो आपको एक बार वेरीफाई करके देख लेना है कि हाँ आपका ये डिटेल्स है या कुछ और है। इसमें देखेंगे या नहीं देखेंगे कुछ इसमें मतलब नहीं है। फिर आपको रीज़न देना होगा कि आप किस लिए इसको डिलीट करना चाहते हो। तो देखिए इसमें मिसिंग, शिफ्टेड या रिपीट और डुप्लीकेट रिकॉर्ड, तो इनका डबल है या ट्रिपल है, तो डुप्लीकेट रिकॉर्ड का ही सिलेक्ट कर लेंगे। तो सिलेक्ट करने के बाद इधर आपको कुछ डिस्क्रिप्शन देना होगा कि हाँ क्या हुआ है, किस टाइप का प्रॉब्लम है, मतलब जो भी आपके साथ हुआ है तो आप इधर थोड़ा डिस्क्रिप्शन में लिख दीजिए। लिखने के बाद फिर आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। तो सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद फिर आपको इस टाइप से आएगा। तो इसमें आपका नेम टाइप करना है और आपका जो प्लेस है प्लेस को आपको टाइप करना है। फिर टाइप करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। तो फ्रेंड्स मैं फटाफट से नेम और जो प्लेस है प्लेस को इधर टाइप कर रहा हूँ। तो टाइप करने के बाद फिर मैंने सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से आपको फॉर्म दिख जाएगा, फुल फिलअप किया हुआ फॉर्म। तो देख सकते हो form 7. तो इसको देख लेना है, थोड़ा देखने के बाद थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। तो स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप देख सकते हो नीचे सबमिट का ऑप्शन है। तो सबमिट का ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और थोड़ा प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। तो इसी रेफरेंस नंबर को आप ट्रैक करके देख सकते हो कि आपका एप्लीकेशन का स्टेटस क्या है, आपका EPIC Number delete हुआ है या नहीं हुआ है, तो सब कुछ डिटेल्स आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस वीडियो रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। तो आज के लिए इतना ही था, वीडियो को क्लोज करते हैं। Thank you.